नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Makar Rashi वालों, जून 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों की चाल की। देखिए मकर वालों, आपके लग्न में बैठे हैं शनिदेव हो के वक्री। देवगुरु बृहस्पति और चंद्रमा आपके धन भाव में है। सूर्य राहु आपके पंचम भाव में है। बुध मंगल शुक्र आपके अष्टम भाव में रहेंगे। केतु आपके ग्यारहवें भाव में है। और इसी अनुसार अगर हम महीने की चाल की बात करें, ये महीना क्या कुछ देगा। देखिए जो पहला सप्ताह है ना, मिला जुला हुआ रहेगा, लेकिन इस पीरियड में अगर आप व्यापारी हैं तो कोई बड़ा व्यापारिक अनुबंध हो सकता है। मानसिक तनाव से राहत महसूस कीजिएगा। आपके कुछ पुराने मित्र इस समय आपके काम भी आएंगे और धन के मामले में पहले से आप बेहतर महसूस करेंगे। कोई गलत काम करने से आपकी बदनामी हो सकती है, इसलिए आप जरा संभल के रहिएगा पहले सप्ताह में। तो चलिए जानते हैं विस्तार से कि क्या होगा और कैसे आप तमाम परेशानियों से बाहर निकले। तो पहले कार्य क्षेत्र के बारे में जानते हैं। मिला जुला हुआ है, धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। इस समय आपकी करियर आपको खुद के प्रयास से ही तय करनी है, यानी भाग्य का साथ कम मिलेगा, कर्म आपको करना होगा, कर्म कीजिएगा तब भाग्य का साथ मिलेगा। जितना गुड़ डालेंगे उतना ही मीठा होगा। कहने का तात्पर्य, जितना चलिएगा उतना भाग्य साथ। अब आपको सफलता के लिए ज़्यादा परिश्रम करना है, लेकिन जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे आपको ज़्यादा बेहतर परिणाम तो प्राप्त होंगे, लेकिन बहुत सारी चुनौतियां भी रहेंगी। 22 जून से जो ग्रह गोचर बदलेंगे तब यहाँ पर क्या होगा, आप धीरे-धीरे आपके जीवन में बदलाव आएगा, पॉजिटिव। जो लोग जॉब करते हैं उनके परिश्रम से उनको पदोन्नति मिलेगी, कार्यस्थल पर स्थिति बेहतर होगी, कारोबार के लिए भी समय बढ़िया रहेगा। और इस समय आपके जो संपर्क हैं उसका फायदा उठाना मत भूलिएगा। बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। देखिए आपके लिए चूंकि कोरोना वायरस का वक्त है तो शुरुआत में थोड़ा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। और मंगल भी छठे भाव में है, जो कि रोग, चोट, ऋण, कर्ज या शत्रु का भाव है। अब मंगल यहाँ पर आने से आपको थोड़ा सा बीमारियां परेशान करती नजर आएंगी। सूर्य राहु आपके पंचम भाव में है। थोड़ी सी पेट की गंभीर समस्या है, जैसे गैस वगैरह की प्रॉब्लम या पेट में दर्द जैसी चीज़ें हो सकती है, थोड़ा ध्यान दें। हालांकि जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तो थोड़ी राहत मिलेगी। जो महिलाएं हैं उनको अपनी जो उनकी प्रॉब्लम है उस पर थोड़ा सा फोकस करना है, क्योंकि उसमें आपको थोड़ा परेशान करेगा। धन की बात करते हैं। मकर वालों, आपके इनकम में कोई खास दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि खर्चे बढ़ेंगे पर धन आएगा। अब जो सूर्यदेव हैं आपके लाभ के भाव एकादश भाव पर दृष्टि डाले हुए हैं और जो राहु देव हैं वो भी इस भाव पे दृष्टि डाल रहे हैं, तो स्थिति आपके लिए सामान्य है। आपके धन भाव में देवगुरु हैं, जो धन का भी भाव है। अब इसका मतलब है कि परिश्रम से, प्रयास से धन कमाएंगे, बचाएंगे। इस समय कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सोच समझ कर कीजिए, भविष्य में लाभ होगा। और अगर पहले से कहीं पर किया हुआ है तो अभी वर्तमान में उसका लाभ आपको मिलेगा। जानते हैं आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। तो मकर वालों, आपके लिए ये जून का महीना पारिवारिक जीवन की दृष्टि से भी बढ़िया है, क्योंकि परिवार के भाव द्वितीय भाव में जो देवगुरु हैं तो परिवार में सुख का कारक है, सुख शांति बनी रहेगी।
बना रहेगा और घर में सुख शांति रहेगी।
लेकिन घर परिवार में कोई शुभ मांगलिक कार्य भी हो सकता है।
आपसी सामंजस्य अपनों के बीच।
किसी नए व्यक्ति का आगमन, जैसे संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं, या फिर आपके घर में किसी का विवाह हो सकता है। परिवार में संतान लाभ तो है ही, अगर आप प्रयास कर रहे हैं इस समय आप उसके लिए प्रयास करें। देखिए, घर में खुशियों का वातावरण है और स्थितियां थोड़ा बदल भी रही है। जैसे ही चौथे भाव के स्वामी मंगल छठे भाव में जाएंगे तो संपत्ति प्रॉपर्टी को लेकर अपनों के बीच, यानी जो पैतृक संपत्ति है उसको लेकर कहीं परिवार में विवाद न हो जाए, कटुता न बढ़ जाए, माहौल खराब न हो जाए, इसका आपको ध्यान रखना है, स्थिति को नियंत्रण में रखना है। और साथ ही माँ के स्वास्थ्य का वैसे थोड़ा सा ध्यान रखें। अगर हम आपके लव लाइफ या वैवाहिक जीवन की बात करें तो जो लव रिलेशनशिप में है उनके लिए थोड़ी चुनौतियां हैं, क्योंकि आपके पंचम भाव में सूर्य विराजमान है और राहु भी हैं। दोनों ग्रह एक साथ होकर प्रेमी जो प्रेम लव लाइफ में लोग हैं उनके जीवन में थोड़ी सी परेशानियां बढ़ाते नजर आएंगे। अब आपका तालमेल बिगड़ सकता है, हो सकता है आप एक दूसरे की बातों को समझ ही ना पाएं। अगर रिश्ते बचाने चाहते हैं तो शांत रहें, धैर्य से काम लें और जहां तक संभव हो कम मिलें। लो, लेकिन जो लोग वैवाहिक जीवन में हैं, देखिए एक बात याद रखिए, जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तो लव लाइफ में स्थिति धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। पर जो लोग वैवाहिक जीवन में हैं उनके लिए मिला जुला हुआ है। सप्तम भाव पर आपके लग्न में शनिदेव बैठे हैं तो दृष्टि डाल रहे हैं, तो ऐसे में मंगल भी 2 जून को सप्तम भाव में आकर मांगलिक दोष बना लेंगे। तब आपके दाम्पत्य जीवन में चुनौतियां होंगी। मांगलिक दोष होने से एक दूसरे को समझेंगे नहीं, बेवजह तनाव होगा, झगड़े लड़ाई। अब यहाँ पर चूंकि साढ़े साती भी चल रही है तो किसी भी बात को आगे ना बढ़ने दें, एक व्यक्ति शांत हो जाए तो बढ़िया रहेगा। और इसमें अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ पर भी निगेटिव प्रभाव दिख रहा है।
क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, ये तो जानेंगे ही, लेकिन आइए जानते हैं और विस्तार से। एक बात हमेशा ही याद रखिएगा, घर में कुछ भी हो जाए, घर की बातें बाहर करने से बचिए, वरना स्थिति और बिगड़ जाएगी और जग हसाई अलग से होगी। तो अगर आपके घर में किसी के साथ अनबन है, क्योंकि यहाँ पैतृक संपत्ति प्रॉपर्टी को लेकर है, तो समस्या समस्या को सुलझाने का प्रयास करें। जो लोग व्यापारी हैं, व्यापार में लाभ तो होगा, लेकिन आप कितना कमाते हैं, आपके पास कितने धन है, सार्वजनिक स्थान पे मत कहिए, क्योंकि इस समय शत्रु विरोधी भी एक्टिव हैं। तो ऐसे में यहाँ भी आपकी परेशानी बढ़ेगी, शत्रु परेशान कर सकते हैं। तो धन के मामलों में जरा संभल के रहें और अपने व्यापार से सीधे अपने घर आएँ, ज़्यादा इधर उधर ना करें। वैसे हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत कीजिएगा तो बढ़िया रहेगा। जो लोग जॉब करते हैं, ऑफिस में बड़ा पद मिल सकता है। अगर हम विद्यार्थी की बात करें तो पढ़ाई में थोड़ा कम मन लगेगा, टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप में ज़्यादा समय बीतेगा, जिसके कारण माता-पिता थोड़े टेंशन में दिखेंगे और हो सकता है पिता के साथ झगड़े हो जाएं। तो आप पढ़ाई कीजिए और भटकाव से बचिए। अनदेखी चीज़ों में पड़ेंगे तो क्या होगा, अच्छे-अच्छे मौके हाथ से निकल जाएंगे। तो ध्यान रखना है आपको, गायत्री मंत्र रोज़ सत्ताईस बार पढ़िए। अब दूसरी तरफ चूंकि यहाँ पर वैवाहिक जीवन में थोड़ा टेंशन है, क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। सबसे पहली बात तो आप बहते हुए पानी में, जो शनिवार का दिन है, आप काली उड़द के दाने बहाएं या फिर रोज़ शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें तो राहत मिलेगी। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।